हेलो एवरीवन, namak ka daroga। जब सरकार में एक नया विभाग बना था, नमक विभाग, तो यहाँ पर इंस्पेक्टर का जो पद है उसे अत्यंत महत्वपूर्ण माना जाने लगा था। तात्पर्य क्या है कि सभी लोग यह चाहते थे कि इसी विभाग में उन्हें नौकरी मिल जाए। क्यों ये चाहते थे? क्योंकि यहाँ पर ऊपरी आमदनी की आशा सबसे ज़्यादा रहती थी। इस कहानी का प्रमुख पात्र जो है वह है वंशीधर। वंशीधर ने पढ़ाई कर ली थी और उनके पिताजी ने उन्हें यह हिदायत दी थी कि ऐसी नौकरी ढूंढना जिसमें ऊपर की आमदनी अधिक हो। ऐसा उन्होंने इसलिए कहा था कि मासिक आय जो होती है, मंथली पेमेंट जो होती है, वह पूर्णमासी का चांद है जो घटते घटते खत्म हो जाता है, लेकिन ऊपर की आय जो है वह बहता हुआ स्रोत है जिससे हमेशा प्यास बुझती रहती है। पिताजी की यह सीख वंशीधर बाबू साथ लेकर के नौकरी ढूंढने निकलते हैं और उन्हें नमक के विभाग में दरोगा का पद जो है वह प्राप्त हो जाता है। और जैसे ही घर वालों को यह बात पता चलती है वह बहुत खुश हो उठते हैं, क्योंकि इस विभाग में उन्हें ऊपर की इनकम अधिक दिखाई देती है। एक बार जाड़े की एक रात मुंशी वंशीधर को छः महीने हुए थे। उन्होंने जल्दी ही अपना काम जो था उससे अफसरों का मनमोह लिया था और उनकी नींद अचानक खुलती है तो उन्हें गाड़ियों की आवाज़ सुनाई देती है। वो उठकर बैठ जाते हैं, बाहर जाकर देखते हैं तो गाड़ियों की एक लंबी कतार लगी हुई है। वह पूछते हैं कि गाड़ियां किसकी हैं, तो पता चलता है कि पंडित अलोपीदीन हैं दातागंज के। मुंशी यह नाम सुनकर के चौंक जाते हैं और उन्होंने पता लगाया कि उन गाड़ियों में नमक ले जाया जा रहा है। पंडित अलोपीदीन काफ़ी सजे धजे एक रथ पर बैठे जा रहे थे और जब उन्हें पता चलता है कि नमक की गाड़ियां रोक दी गई हैं तो उनका क्या था कि उन्हें अपनी लक्ष्मी की शक्ति पर पूरा भरोसा था, यानी धन की ताकत पर उन्हें पूरा भरोसा था। और वे ये मानते थे कि भाई किसी को भी खरीद लेंगे, सब कुछ उनकी जेब में है, हर ताकत उनके पास है। और वो बड़े निश्चित होकर के दरोगा के पास जाते हैं और बोलते हैं कि हम ब्राह्मणों पर तो आपकी कृपा होनी चाहिए। लेकिन वंशीधर को गुस्सा आ जाता है और वह चेतावनी देता है और रिश्वत देने की बात सुनकर के उसे और भी गुस्सा आ जाता है और वह कहता है कि हम उन नमक हरामों में नहीं हैं जो कौड़ियों पर ईमान बेचते फिरते हैं, आप इस समय हिरासत में हैं। और यह कहकर उसे गिरफ्तार कर लेता है।
यह सब देख कर के अलोपीदीन अचंभित हो जाते हैं, क्योंकि आज तक की जितने भी उनकी लाइफ है उसमें उन्होंने धन को धर्म के आगे हारते कभी भी नहीं देखा था। यानी कि उन्हें पूरा भरोसा था कि धन का लालच किसी भी व्यक्ति को झुका सकता है। इसलिए वे उसके सामने गिड़गिड़ाए, दया की गुहार की, लेकिन वंशीधर पर कोई असर नहीं होता है। फिर वह एक हज़ार रुपये देने की बात करते हैं तो वंशीधर कहता है कि एक हज़ार नहीं, दस लाख, एक लाख भी मुझे सच्चे मार्ग से नहीं हटा सकते हैं। सेठ जी ने रिश्वत की राशि पाँच, दस, पंद्रह, बीस, तीस, चालीस हजार तक बढ़ा दी, लेकिन वंशीधर बिल्कुल भी नहीं मानता है और हिरासत के आदेश दे देता है। अगले दिन दुनिया जब ये बात सुनती है तो काफ़ी सारी बातें होने लगती है। बेईमान और भ्रष्टाचार अफसर भी उन पर टीका टिप्पणी करते हैं। और जब अलोपीदीन अदालत में आते हैं तो सारा शहर उन्हें इस हालत में देखने के लिए उमड़ पड़ता है। और वहाँ के सभी कर्मचारी बिना दाम के उनके गुलाम थे, सभी उनके हाथों बिके हुए थे और वहाँ हलचल और भागादौड़ी शुरू हो जाती है। वकीलों की टोली ने उन्हें बचाने का काफ़ी प्रयास किया, काफ़ी दांव पेच करे। इधर वंशीधर जो था उसके पास सत्य के अलावा कुछ भी नहीं था और रिजल्ट यह आया कि सारा न्यायालय सेठ जी के चरणों में झुक गया। डिप्टी मैजिस्ट्रेट ने यह लिखा, पंडित अलोपीदीन बहुत बड़े आदमी हैं, वे थोड़े से लाभ के लिए इतना छोटा काम नहीं कर सकते हैं। वंशीधर की नमक हलाली ने उनकी बुद्धि को भ्रष्ट कर दिया है, अतः उसे सावधान रहना चाहिए। यह सुनकर के सभी वकील उछल पड़ते हैं और अलोपीदीन अपनी विजय पर मुस्कुराते हुए अदालत से बाहर आ जाते हैं, जबकि वंशीधर को समाज ने जी भर के अपमानित किया। वंशीधर को जीवन का बहुत ही बुरा अनुभव यहाँ पर होता है और उसे लगता है कि सच के लिए कोई भी समर्पित होने को तैयार नहीं है। ये सभी बड़ी बड़ी उपाधियां, ढीले ढाले चोगे सब निरादर के योग्य हैं, इनका कोई सम्मान नहीं करना चाहिए। और कुछ समय बाद उसे नौकरी से भी निकाल दिया गया। जब घर वालों ने ये सुना तो उन्होंने माथा पकड़ लिया। पिताजी को बहुत गुस्सा आया और माँ पत्नी भी नाराज हो गई। एक सप्ताह के बाद सेठ अलोपीदीन वंशीधर के घर जाते हैं। उन्हें आया देख करके वंशीधर के पिता अपना बेटे की जो मूर्खता है उसका रोना रोने लगे, किंतु अलोपीदीन ने उन्हें चौंकाते हुए कहा कि आपका बेटा तो कुल का तिलक है, ऐसा धर्मपरायण मनुष्य मैंने कभी नहीं देखा।
उन्होंने वंशीधर से कहा, आज मैं स्वयं आपकी हिरासत में चला आया हूँ। मैंने इस दुनिया में सबको खरीद कर गुलाम बना लिया, लेकिन मुझे परास्त किया तो केवल आपने, यानी मैं केवल आपसे हारा हूँ, इसलिए आपके सामने एक विनती लेकर के आया हूँ। यह सब देख करके वंशीधर भी पिघल जाता है और सेठ जी वंशीधर के सामने प्रस्ताव रखते हैं कि उसकी सारी संपत्ति के स्थायी मैनेजर वो बन जाएं। उन्हें छः हजार वार्षिक वेतन के अलावा रोजाना खर्च, सवारी के घोड़े, बंगला, नौकर चाकर आदि मुफ्त मिलेंगे। यह सुनकर के वंशीधर हाथ जोड़ देता है और कहता है कि मुझ में ना विद्या है, ना बुद्धि है, ना अनुभव है। ऐसे महान कार्य के लिए तो किसी अनुभवी की जरूरत है। लेकिन अलोपीदीन कहता है कि ना मुझे विद्वता की चाह है, ना अनुभव की, ना मर्मज्ञता की, ना कार्य कुशलता की। इन गुणों के महत्व का परिचय खूब पा चुका हूँ। अब सौभाग्य और सुअवसर ने मुझे वह मोती दे दिया है जिसके सामने योग्यता और विद्वता की चमक फीकी पड़ जाती है। परमात्मा से यही प्रार्थना है कि आप हमेशा वही नदी किनारे वाले दरोगा बने रहें। और यह सुनकर के वंशीधर की आंखें पानी से भर जाती हैं और वह भक्ति भाव से नियुक्ति का पत्र साइन कर देता है। इस तरह से अलोपीदीन भी उसे खुश होकर के गले लगा लेते हैं। Thank you for your time. अगर आपको इससे संबंधित बुक परचेज करनी है, इस तरह की जो गाइड बुक है हमारी, जो मैंने अभी आपको पाठ बताया है, तो आपको मैंने डिस्क्रिप्शन में सेलर का नंबर दिया है, आप वहां जा कर के परचेज कर सकते हो। Thank you for watching.